एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान हरिया अपनी पत्नी के साथ रहता था। हरिया का जीवन बहुत कठिनाइयों से भरा था। वह दिन रात मेहनत करता था, लेकिन उसके पास इतना भी नहीं था कि वह आराम से अपने परिवार का पेट पाल सके। हरिया के पास थोड़ी सी जमीन थी जिस पर वह खेती करता था और एक बूढ़ी सी मुर्गी थी जो रोज एक अंडा देती थी। हालांकि मुर्गी के अंडों से उसका परिवार पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो पाता था। हरिया हमेशा भगवान से प्रार्थना करता कि उसके जीवन में कुछ चमत्कार हो जिससे उसकी गरीबी दूर हो जाए। एक दिन जब हरिया अपनी मुर्गी के अंडे को उठाने गया तो उसने देखा कि मुर्गी ने जो अंडा दिया था वह साधारण अंडा नहीं था। वह अंडा चमक रहा था और जब हरिया ने उसे उठाया तो उसे महसूस हुआ कि वह अंडा सोने का था। हरिया को अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। उसने सोचा, क्या यह कोई सपना है? लेकिन नहीं, वह अंडा वास्तव में सोने का था। हरिया ने तुरंत अपनी पत्नी को बुलाया और उसे वह सोने का अंडा दिखाया। उसकी पत्नी भी आश्चर्यचकित रह गई। उन्होंने सोचा कि यह भगवान का आशीर्वाद है और अब उनका जीवन बदल जाएगा। हरिया ने उस अंडे को शहर के सुनार के पास बेच दिया और उससे मिले पैसों से उसने कुछ जमीन खरीदी और घर को सुधार लिया। उसने अपने खेत में और मेहनत की और उसकी फसलें भी अब अच्छी होने लगीं। हरिया और उसकी पत्नी का जीवन अब पूरी तरह से बदल गया था। हर दिन मुर्गी एक सोने का अंडा देती और हरिया उसे बेचकर और भी संपत्ति अर्जित करता। अब उनके पास अच्छी खेती, अच्छे कपड़े और एक सुंदर घर था। गांव के लोग अब हरिया को समृद्ध किसान के रूप में जानते थे। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, हरिया की लालच बढ़ती गई। अब वह चाहता था कि मुर्गी एक दिन में एक से अधिक सोने के अंडे दे। उसे लगा कि अगर वह मुर्गी के पेट को काटकर देखे तो वह और अधिक सोने के अंडे निकाल सकता है। उसकी पत्नी ने उसे कई बार समझाया कि यह गलत है और उसे संतोष रखना चाहिए, लेकिन लालच ने हरिया की बुद्धि को अंधा कर दिया था। आखिरकार एक दिन हरिया ने मुर्गी का पेट काटने का फैसला किया। उसने सोचा कि वह एक बार में ही बहुत सारे सोने के अंडे प्राप्त कर लेगा और फिर उसे और कोई चिंता नहीं रहेगी। लेकिन जब उसने मुर्गी का पेट काटा तो वह यह देखकर दंग रह गया कि उसके पेट के अंदर कुछ भी नहीं था। वहां कोई सोने के अंडे नहीं थे, केवल मुर्गी के आंतरिक अंग थे। हरिया की आंखों में आंसू आ गए। वह समझ गया कि उसने अपने लालच में एक बड़ी गलती कर दी है। उसकी मुर्गी अब मर चुकी थी और उसके पास कोई सोने का अंडा देने वाला नहीं था। वह बहुत पछताया, लेकिन अब कुछ नहीं किया जा सकता था।
मुर्गी की मृत्यु के साथ ही उसका सोने के अंडे प्राप्त करने का सपना भी समाप्त हो गया। हरिया ने फिर से कठिनाइयों का सामना करना शुरू किया। उसके पास जो धन था वह धीरे धीरे समाप्त हो गया और वह फिर से उसी गरीबी में लौट आया जिसमें वह पहले था। अब उसके पास न तो मुर्गी थी और न ही सोने के अंडे। गांव के लोग भी उसे उपहास करने लगे कि कैसे उसने अपने लालच में सब कुछ खो दिया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि लालच का परिणाम हमेशा बुरा होता है। हरिया ने अगर संतोष किया होता और अपने पास जो था उसी में खुश रहता तो वह आज भी संपन्न होता। लेकिन उसकी लालच ने उसे सब कुछ खो दिया। संतोष और धैर्य जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और जो व्यक्ति अपने पास जो है उसी में खुश रहना सीखता है, वही सच्चे सुख का अनुभव करता है। हरिया की हालत अब पहले से भी बदतर हो गई थी। उसे अपनी गलती का बहुत पछतावा हो रहा था, लेकिन अब उसके पास रोने के सिवा कुछ नहीं बचा था। उसने सोचा कि कैसे वह अपने लालच के कारण अपनी खुशियों को खो बैठा। वह अपने आप से कहता, काश मैंने उस मुर्गी का पेट नहीं काटा होता, लेकिन पछतावे के सिवा उसके पास कोई रास्ता नहीं था। वह अब फिर से मेहनत करने लगा, लेकिन उसकी हालत पहले से भी ज्यादा खराब थी। उसके पास अब न तो जमीन बची थी और न ही वह संपत्ति जो उसने सोने के अंडों से अर्जित की थी। लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी। वह रोज सुबह उठकर खेत में काम करने जाता और अपनी मेहनत से अपना पेट पालने की कोशिश करता। एक दिन जब वह खेत में काम कर रहा था तो एक बूढ़ा साधु उसके पास आया। साधु ने हरिया को देखा और उसकी हालत पर दया आई। उसने हरिया से पूछा, बेटा, तू इतना दुखी क्यों है? हरिया ने साधु को अपनी पूरी कहानी सुनाई कि कैसे उसने अपनी मुर्गी के सोने के अंडों के लालच में आकर उसे मार डाला और कैसे अब वह फिर से गरीब हो गया है। साधु ने उसकी बात सुनी और कहा, बेटा, जो हुआ उसे तो तुम बदल नहीं सकते, लेकिन अगर तुम सच में पछता रहे हो और सुधार करना चाहते हो तो तुम्हें ईश्वर की प्रार्थना करनी चाहिए और सच्चे दिल से पश्चाताप करना चाहिए। हरिया ने साधु की बात मानी और उसने ईश्वर की प्रार्थना करना शुरू कर दिया। उसने हर रोज गांव के मंदिर में जाकर प्रार्थना की और अपने पापों के लिए क्षमा मांगी। उसकी प्रार्थनाओं में सच्चाई और विनम्रता थी। वह रोज ईश्वर से अपने परिवार की सुरक्षा और भरण पोषण के लिए मार्गदर्शन मांगता। कुछ समय बाद एक दिन हरिया के खेत में फसल अचानक से बहुत अच्छी हुई। उसने इतनी अच्छी फसल पहले कभी नहीं देखी थी। उसकी मेहनत और सच्चे पश्चाताप ने फिर से उसे एक अच्छा जीवन प्रदान किया। उसकी आर्थिक स्थिति धीरे धीरे सुधरने लगी। हालांकि उसके पास सोने के अंडे नहीं थे, लेकिन अब उसके पास फिर से एक सुदृढ़ और संतुलित जीवन था। हरिया ने अपने जीवन की सबसे बड़ी शिक्षा ली थी, लालच से हमेशा नुकसान होता है और संतोष ही सच्चा सुख है।
उसने अपने इस नए जीवन को ईमानदारी और मेहनत से जिया और कभी भी लालच को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। उसके जीवन का यह बदलाव देखकर गांव के लोग भी उसकी प्रशंसा करने लगे और उसकी कहानी से शिक्षा लेने लगे। इस प्रकार हरिया का जीवन फिर से पटरी पर आया, लेकिन इस बार वह अधिक समझदार, संतुष्ट और सुखी था। उसने अपनी गलती से सीखा और अपनी मेहनत और ईमानदारी से अपनी जिंदगी को फिर से सफल बनाया। भाग तीन, ज्ञान का प्रसार और गांव का उत्थान। हरिया अब गांव के सबसे सम्मानित व्यक्ति बन चुका था। वह अपनी सीख और अनुभव को गांव के अन्य लोगों के साथ बांटने लगा। उसने लोगों को सिखाया कि मेहनत और संतोष से बढ़कर कुछ नहीं है। हरिया का जीवन अब दूसरों के लिए एक उदाहरण बन गया था। लोग उसकी बातों को ध्यान से सुनते और अपने जीवन में उसे अपनाने का प्रयास करते। हरिया ने गांव में एक छोटा सा विद्यालय भी खोला जहां वह बच्चों को शिक्षा देता और उन्हें जीवन के सही मूल्यों के बारे में बताता। उसका मानना था कि बच्चों को छोटी उम्र से ही सही और गलत का फर्क सिखाना जरूरी है, ताकि वे बड़े होकर जीवन में सही निर्णय ले सकें और कभी भी लालच के जाल में न फंसे। गांव में हरिया की वजह से एक सकारात्मक बदलाव आने लगा। लोग अब मेहनत करने लगे, लालच से दूर रहने लगे और ईमानदारी से अपना काम करने लगे। गांव की आर्थिक स्थिति भी धीरे धीरे बेहतर होने लगी। अब गांव के लोग सुखी और संतुष्ट जीवन जी रहे थे। हरिया का यह परिवर्तन और उसकी शिक्षा गांव के बाहर के लोगों तक भी पहुंचने लगी। आसपास के गांवों के लोग भी हरिया के पास आकर उससे सलाह लेने लगे। हरिया ने अपनी जिंदगी का उद्देश्य दूसरों की मदद करना बना लिया था। उसने अपनी गलतियों से सीखा और अब वह चाहता था कि कोई और उसकी तरह अपनी जिंदगी बर्बाद न कर। इस तरह हरिया का जीवन एक प्रेरणा का स्रोत बन गया। उसकी कहानी ने यह साबित कर दिया कि लालच चाहे कितना भी आकर्षक क्यों न हो, अंत में उससे केवल नुकसान ही होता है। हरिया ने अपनी गलती से सीखा और उस सीख को दूसरों तक पहुंचाकर अपने जीवन को सार्थक बना दिया। समय के साथ हरिया का गांव एक समृद्ध और खुशहाल गांव बन गया। लोग वहां मेहनत, ईमानदारी और संतोष के साथ जीवन जीते थे।